सर्दियों के मौसम में हम ठंडे पानी को छूने तक से डरते हैं, ठंडे पानी को छूने तक से डरते हैं। वो कश्मीर की बर्फीली पहाड़ियों पर हमारे लिए रोज मरते हैं, हमारे लिए रोज मरते हैं। नमस्कार, मैं शीतल कुमार, उत्कृष्ट शिक्षा केंद्र, राजकीय महाविद्यालय संजौली, एनएसएस इकाई का छात्र आप सभी के समक्ष सेना दिवस के उपलक्ष्य में अपने कुछ विचार साझा करना चाहूंगा। हम खुशनसीब हैं, जी हाँ महोदय, मैं और आप खुशनसीब हैं कि हमारा जन्म एक ऐसे देश में हुआ जहां के वीर सैनिक अपने देश को भारत माँ का दर्जा देते हैं, भारत माँ का दर्जा देते हैं। और इसी भारत माँ की आन, वान और शान को बनाए रखने के लिए, अपनी जान तक न्यौछावर करने के लिए सदैव तत्पर रहते हैं, सदैव तत्पर रहते हैं। इसी का गर्व है मुझे और मेरे देश के वासियों को। और इन्हीं महान सैनिकों को विनम्र प्रणाम करने के लिए हर वर्ष 15 जनवरी को थल सेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को फील्ड मार्शल के एम करियप्पा स्वतंत्र भारत के प्रथम सेना प्रमुख थे। उस समय भारतीय सेना में लगभग दो लाख सैनिक थे। उससे पहले यह पद commander general Roy Francis Bucher के पास था। उसके बाद से ही प्रत्येक वर्ष 15 जनवरी को सेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। और क्यों ना मनाए महोदय, क्यों ना मनाए, हमारे सैनिक हमारे देश की आन बान और शान है और हमारे देश का गौरव है। वो हमारी स्वतंत्रता के प्रहरी है। सीमा में आने वाले कठिन समय से लेकर प्राकृतिक विपदाओं तक वो हमारा साथ देते हैं। आप लोगों ने कैप्टन संजीव, कैप्टन विक्रम बत्रा के बारे में तो सुना ही होगा। अरे कैप्टन संजीव और कैप्टन विक्रम बत्रा ही नहीं, बल्कि उनके जैसे और भी सैनिक हैं जो सरहद पर गए थे हमारी सेवा करने के लिए, लेकिन कभी लौटकर घर वापस ना आ पाए, कभी लौटकर घर वापस ना आ पाए। आज हमारे भारत देश के सैनिकों को पैसों की जरूरत नहीं है, उन्हें जरूरत है हमारे साथ की, मेरे और आपके सहारे की और हमारे प्यार की। और यह तभी मुमकिन है जब हम सभी भारतवासी जागृत होंगे। हमारे सैनिक दिवस के पावन अवसर पर हम प्रतिज्ञा लेते हैं कि जब भी उन्हें हमारी जरूरत होगी तब हम उनके साथ रहेंगे और उनकी सहायता करेंगे और जितना हमसे होगा हम उतना करेंगे। अंत में जाते जाते मैं देता हूँ सलामी हमारे बहादुर सैनिकों को, मैं देता हूँ सलामी हमारे बहादुर सैनिकों को, जिनसे रहती हमारी शान है, जिनसे रहती हमारी शान है। सिर हमेशा ऊंचा रखते, सिर हमेशा ऊंचा रखते, जब तक दिल में जान है, जब तक दिल में जान है। जय हिंद, वंदे मातरम।